हलो माई डियर फ्रेंड्स विलकम बैक टू माई चैनल आज मैं जो आपको कहानी सुनाऊंगी उसका शिर्षक है बीवी की बेशरम बहन संकेत ओफिस जाने के लिए तैयार हो रहा था वो आइने के सामने खड़ा अपने बालों में कंगी कर रहा था उसकी पतनी दिक्षा किचन में गर्मा गर्म पराठे बना रही थी तभी दिक्षा का मोबाईल उसके बिस्तर पर रखा हुआ था वो बज उटता है संकेत ने फोन देखा तो उस पर डिमपल कॉलिंग लिखा रहा था उसने गंदा सा मूँ बनाया तभी दिक्षा की आवास किचन चे आई दिख्षा बोली संकेत मेरा फोन बज रहा है देखो तो किसका फोन है संकेत बोला डिमपल का दिख्षा बोली तो उठाओ ना देखो ना क्या बोल रही है लेकिन संकेत ने डिमपल का कॉल पिक नहीं किया इसी बीच कॉल डिसकनेक्ट हो गया तभी एक बार डिम्पल का कॉल आया संकेत ने मोबाईल उठाया और ले कर दिक्षा के पास ले गया संकेत बोला लो तुम ही बात कर लो न दिक्षा बोली तुम भी संकेत हद करते हो डिम्पल तुमारी साली है तुम उससे ऐसे बिदखते हो जैसे की वो तुमें खा जाएगी यह कहकर दिक्षा ने फोन उठाया डिम्पल बोली ओए कहां थी तू इतनी देर से फोन नहीं उठाया सुभा ही जिजा जी के साथ रोमेंस कर रही थी क्या डिक्षा बोली अरे यार शादी के बाद सुभा सुभा रोमेंस पती के साथ नहीं कीचन में पराठों के साथ होता है पराठे बना रही थी तुम्हारे जिजा जी के लिए ओफिस का समय हो रहा है न डिक्षा बोली सही है सुन मैं तीन महिने के लिए बैंगलोर आ रही हूँ ओफिस की ट्रेनिंग है डिक्षा बोली सच सुभा सुभा तो तुने मस्त खुश खबरी दी है आजा बहुत दिन से तुझसे मुलाकात नहीं हुई है यहां मिलकर तीनों खुब मस्ती करेंगे डिम्पल डिक्षा की मोसेरी बहन थी डिक्षा ने डिम्पल की आने की खुशी की बात संकेत को बताई तो उसका मुँ उतर गया संकेत बोली कब आ रही है वो डिक्षा बोली परसों की फ्लाइट है उसकी संकेत बोले परसों इतनी जल्दी इक्षा बोली क्या बात है डिम्पल की आने की बात पर इतना ठंडा रियाक्शन अरे जीजा जी लोग तो साली के आने पर खुश होते हैं और एक तुम हो कि जिसके चेहरे का रंग ही उतर गया संकेत बोले नहीं नहीं ऐसा तो नहीं है मेरा रंग यू उतरेगा संकेत डिम्पल की आने की बात सुनकर नर्वस हो गया जब वो कार ड्राइफ करके अपने ओफिस जा रहा था तो उसे डिम्पल के साथ अपनी मुलाकात याद आ गई दो साल पहले की बात है संकेत दूली की ड्रेस में बहुत ही हैंसम लग रहा था वो स्टेज पर खड़ा था वरमाली की तैयारी हो रही थी डिम्पल बोली वाउ जी जा जी आप तो बहुत ही होट लग रहे हो प्री कर रहा है आपको हग कर लूँ डिम्पल की बात सोन कर संकेत उसे घूलने लगा तो डिम्पल ने हसते हुए कहा क्या बात है ऐसे क्यों घूल रहे हैं कुछ करने का इरादा है क्या संकेत तब भी डिम्पल को घूल रहा था तब भी डिम्पल जोर जोर से खिल खिलाते हुए हसते हुए बोली अरे जी जाजी आप इतनी टेंशन क्यों ले रहे हैं मैं कोई गैर नहीं आपके आधी घर वाली I mean आपकी साली हूँ डिमपल नाम है मेरा वर्माला के स्टेज पर यही थी डिमपल के साथ उसकी पहली मुलाकात बहरा संकेत और दिक्षा की शादी हो गई जब वो दिक्षा को बिदा करके ले जाने लगा तो डिमपल उसके पास आई और उसके कानों में कहा क्यों जिया जी रात को सोने दोगे या नहीं डिमपल की बात सुनकर संकेत झेब गया उस मुलाकात में संकेत के मन में डिमपल की एक अलग छवी बना दी थी फिर उन दोनों की कभी मुलाकात तो नहीं हुई लेकिन एक दो बार फोन पर बात हुई डिमपल बोली क्यों लिया जी आप तो कभी फोन ही नहीं करते अपनी होट प्यारी साली को संकेत बोला जी करूंगा करूंगा डिमपल बोली कब रात को पर रात को तो आप कुछ और कर रहे होगे न फिर डिमपल खिलखिला कर हसती है संकेत उस दिन ओफिस में भी अपसेट रहा खेर डिमपल के आने का दिन आ गया संकेत बोला तुम भी चलते न एरपोर्ट डिमपल को ले आने के लिए दीक्षा बोली अरे संकेत दिख नहीं रहा है कितना काम पड़ा है अगर मैं तुम्हारे साथ आऊंगी तो खामका बहुत देर हो जाएगी तुम चले जाओ ना मैं तब तक लंच तयार करके रखूंगी उदासमन से संकेत एरपोर्ट गया जब वो एरपोर्ट पहुँचा तो दिमपल की फ्लाइट लैंड कर चुकी थी वो एरपोर्ट के बाहर काले रंगी मिनी स्कर्ट में खड़ी थी जैसे ही वहां संकेत पहुचा उसने दोड़ कर उसे गले लगा लिया संकेत का दिल जोरो से धड़कने लगा डिमपल बोली क्या जी या जी बहुत अरपाते हुआ आप कहां रह गये थे दस मिनट से आपकी खुबसूरत होट साली आपका वेट कर रही है और आप हैं कि अब आ रहे हैं संकेत बोले वो ट्रैफिक में फस गया था डिमपल बोली अरे कभी हमारी नजरों के गहरे में भी फस जाईए ना निकलने का मन ही नहीं करेगा यह कहकर डिमपल फिर से खिलखिला कर हस पड़ी और एक बार फिर से संकेत के गले लग गई संकेत चुकचाप खड़ा डिमपल को देखता रहा डिमपल बोली क्यों जिजा जी इसी तरह चिपके रहना है या घर भी चलना है संकेत की आखे शरम से जुग गई कुछ देर बाद डिमपल और संकेत कार में बैठे और घर की ओर जा रहे थे थोड़ी देर बाद वो घर पहुँचे और डिमपल ने दिक्षा को देखते ही बोला ओ माई डार्लिंग कितनी खिल रही है तू लगता है जी जा जी खुब प्यार करते हैं तुमें दिक्षा बोली तू भी कर ले शादी तुझे भी तेरा पति बहुत प्यार करेगा डिमपल बोली क्या दिक्षा तुम भी प्यार करने के लिए शादी करने की ज़रुरत है क्या जी जा जी ये कह कर डिमपल ने संकेत की ओर देखा और आप मार दी संकेत इधर उधर देखने लगा डिमपल को आए दो सप्ता हो गए थे और इन दो सप्ता में उसने कई बार संकेत को छेड़ा और कई बार उसके साथ ऐसी हरकत की कि उसका मन हुआ कि वो दिक्षा को बता दे दो दिन पहले की बात है दिक्षा घर पर नहीं थी डिमपल बातरूम में नहा रही थी तभी उसने जोर जोर से चिलाना शुरू कर दिया डिमपल बोली जीजा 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 जी अरे आईए जल्दी आईए मुझे बचाईए संकेत उस समय जरूरी काम कर रहा था लेकिन उसने जैसे ही डिमपल के चुल्लाने की आवाज सुनी तो वा सोचने लगा अरे ये तो डिमपल की आवाज है क्या हुआ उसे वो भागा भागा बातरूम की ओर गया डिमपल अभी चिला रही थी डिमपल बोली जीजा जी जीजा जी बचाईए बचाईए डिमपल ने बात्रूम का दर्वाजा खोला उसके कपड़े पूरी तरह गीले थे वो एक बार फिर से संकेत के गले लग गई संकेत बोला क्या हुआ तुम चिल्ला क्यों रही हो डिमपल बोली जी जा जी जी अभी यहाँ पर एक चिपकली थी वो मुझे घूर रही थी संकेत बोला चिपकली यहाँ चिपकली कैसे आ गई डिमपल बोली वो तो मुझे पता नहीं शायद मुझे नहाते देखने का उसका मन हो यह कह कर वो एक बार फिर हस पड़ी इस बार संकेत को उसकी इस हरकत पर बहुत गुस्सा आया संकेत बोला डिमपल देखो यह सब मुझे अच्छा नहीं लगता प्लीज यह सब मत किया करो अगर दिक्षा को पता लगेगा तो वो मेरे बारे में क्या सूचेगी डिमपल बोली दिक्षा को बताएगा कौन जीजा जी डिमपल ने यह कह कर एक बार फिर अपनी आख मारी संकेत वहां से चला गया लेकिन डिमपल की इन हरकतों के कारण संकेत बहुत डरा डरा और टेंशन में रहने लगा एक दिन जब दीक्षा ने उससे इसका कारण पूछा तो संकेत ने कहा दिक्षा डिमपल का बहेवियर मुझे एकदम ठीक नहीं लगता वो अजीब समजाग करती रहती है मैं अनकमफर्टेबल फील करता हूँ दिक्षा बोली अरे संकेत तुम भी न अरे वो साली है तुमारी वो नहीं करेगी तो तुमसे और कौन मज़ाग करेगा एक बात और वो हमेशा से ही ऐसी है उसकी बातों पर इस तरह टेंस हो जाओगे तो फिर क्या होगा बात आई बात गई संकेत भी दिक्षा की बातों को सुनकर चुप्पी रहने लगा लेकिन उस रात की घटना ने संकेत की चुप्पी तोड़ दी असल में कुछ दिनों से दिक्षा की तव्या ठीक नहीं चल रही थी उस रात दिक्षा को दबा देकर संकेत गैलरी में टहल रहा था क्यूंकि उसे नीद नहीं आ रही थी तब ही डिमपल वहां आ गई डिमपल बोली क्या हुआ जी जा जी नीन नहीं आ रही क्या संकेत बोला हाँ सिर में थोरा दर्द है डिमपल बोली अरे मुझे क्यों नहीं बोला रुकिये मैं अभी आपको बाम लगा देती हूँ संकेत बोला अरे नहीं नहीं मुझे इसकी ज़रुरत नहीं है लेकिन डिमपल कहां मानने वाली थी वो बाम की शीशी ले आई और संकेत को जबरदस्ती बैठा कर उसके सिर में बाम लगाने लगी बाम लगाते लगाते वो संकेत के करीव आ रही थी और वो जान बूच कर अपनी गरम सांसे संकेत की उपर छोड़ रही थी संकेत को अंकमफर्टबल लग रहा था लेकिन वो वही हरकत किये जा रही थी तो संकेत का गुस्सा फूट पड़ा संकेत बोला एनफ डिंपल प्लीज ये मत करो मैंने तुभे कितनी बार कहा है ये सब मुझे पसंद नहीं है देखो किसी भी रिष्टे की एक सीमा होती है उसे मत लांग हो माना कि जीजा और साली के बीच में मजाग का रिष्टा होता है लेकिन मजाग का ये मतलब नहीं कि फीलिंग्स का मजाग बन जाए मेरी वाई बिमार है पिछले कई दिनों से मैं ठीक से सो नहीं पाया हूँ हर वक्त सोचता हूँ कि दिख्षा जल्दी से ठीक हो जाए और तुम हो कि संकेत ने इतनी जोर से कहा कि दिख्षा बहार आ गई संकेत बोले अरे दिख्षा तुम क्यों बहार आ गई दिख्षा बोली I am sorry संकेत तुमने मुझे पहले भी बोला था लेकिन मैंने ही सीरियसली नहीं लिया डिमपल संकेत सही कह रहे हैं मजाग के रिष्टे कि आर्वे कुछ भी करने की छूट नहीं दी जा सकती I am sorry डिमपल लेकिन तुम हम दोनों को अकेला छोड़ दो और खुशी खुशी रहने दो हाला कि डिमपल को भी अपनी गलती का हैसास हो गया था उसने उन लोगों से माफी मांगी और दूसरे ही दिन चली गई वहां से दोस्तों अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जब आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो बेल का आइकन भी प्रेस कर दीजिए जिसे मेरी आने वाली सारी कहानिया आप तक सबसे पहले पहुँच जाएगी थैंक्स फॉर लिसनिंग